हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपको हमारे चैनल में। आज हम बनाने जा रहे हैं pittha. Pittha बिहार की ठंडी में बनने वाली फेमस डिश है। pittha बहुत तरीके से बनाया जाता है। आज हम चावल के आटा और खोए से बनाएंगे। चलिए बनाते हैं। pittha बनाने के लिए हम लिए हैं चावल का आटा। चावल का आटा हम दो कप लिए हैं। दूध, चीनी लिए हैं, चीनी थोड़ी मोटी वाली हम लिए हैं। खोया, ड्राई फ्रूट, ड्राई फ्रूट में हम काजू और किशमिश लिए हैं और पिसी हुई चीनी लिए हैं। चलिए पानी को गर्म कर लेते हैं। दो कप हम चावल का आटा लिए हैं तो एक कप हम पानी गर्म करके लेंगे। पानी गर्म हो गई है। चावल के आटे में हम पानी को मिला लेंगे। पानी को हम डायरेक्ट हाथ से नहीं मिलाएंगे, नहीं तो हाथ जल जाएगी। उसे चम्मच या स्पैचुला की मदद से मिला लेंगे। थोड़ी थोड़ी करके हम मिलाएंगे। मिला लिए हैं। अब इसको हम ठंडी होने के लिए रख देते हैं। अब खोया को हम मिक्स कर लेते हैं। खोया को हम डाल दिए हैं। अब इसमें हम चीनी डालेंगे पिसी हुई और ड्राई फ्रूट डाल के हम मिक्स कर लेते हैं। मिक्स कर लिए हैं। तब तक आटा ठंडी हो गई है। अब इसको हाथ की मदद से हम मसल के ना एक डो तैयार कर लेंगे। डो तैयार कर लिए हैं। अब हम थोड़ी थोड़ी आटा लेके लोई बना लेते हैं छोटे छोटे। अब उसको दोनों उंगली की मदद से हम प्याली की शेप दे देंगे, बस इसी तरीके से। इसी तरीके से हम सभी को बना लेंगे। अब इसमें हम खोया भरेंगे।
दोनों उंगली की मदद से हम दबाते हुए अब दोनों को हम ज्वाइंट करेंगे। बस इसी तरीके से अच्छे से इसको बंद करना होता है, नहीं तो खुल जाती है। बस इसी तरीके से सभी को हम भर लेंगे। सभी को हम भर लिए हैं। अब हम दूध को गर्म कर लेंगे। दूध में उफान आ गई है। अब इसमें हम pittha को डालेंगे। एक एक करके हम pittha को डाल देंगे। इसको हम चलाते हुए पाँच मिनट तक पकाएंगे। Pittha ना दूध के ऊपर अपने तैरने लगेंगे तब निकाल लेंगे। देखिए pittha ऊपर तैरने लगी है। अब इसको हम निकाल लेते हैं। अब जो बची हुई pittha है फिर इसी में हम डाल के पका लेंगे उसी तरीके से। इसी तरीके से सभी को हम डाल के पका लेते हैं। Pittha पक गई है। अब इसको हम निकाल लेते हैं। अब बची हुई दूध में हम दो चम्मच चीनी ऐड करेंगे। जो बची हुई खोया थी उसको भी हम इसमें डाल के थोड़ी सी गाढ़ी कर लेंगे।
बस गाढ़ी हो गई है, अब इसको हम उतार लेंगे। अब pittha एक बॉल में हम निकाल लिए हैं। अब इसी में हम दूध को डाल देंगे। दूध हम डाल दिए हैं। अब इसको हम थोड़ी सी गार्निश कर लेते हैं ड्राई फ्रूट के साथ। इसी तरीके से हम गार्निश कर लेंगे। pittha बनके हो गई है तैयार। pittha को हम दो घंटा के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे, उसके बाद खाएंगे। इसी तरीके से आप भी pittha बनाइए और अपने परिवार के साथ एंजॉय कीजिए। अगर हमारी रेसिपी पसंद आए हैं तो हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.